ठीक है। नमस्कार साथियों, मैं Krishna Rashtrawadi इस समय उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में हूँ। साथियों, चाहे मध्य प्रदेश हो, बुलंदशहर हो या राजस्थान हो या कहीं पर भी आप चले जाइए, चारों तरफ, लेकिन खासकर मैं बात करूँ उत्तर प्रदेश की, तो साथियों इस समय मैं खेत पर हूँ और कहते हैं जो कम से कम जो पूरे भारत का जो किसान है वो सत्तर प्रतिशत आबादी गांव में रहती है और वो खेती किसानी करने वाला गांव है। और देखिए साथियों, आप देख रहे होंगे कि किस तरीके से हमारे साथ में बुजुर्ग हैं और लगातार आप देख रहे होंगे कि किस तरीके से ये घेराबंदी इस तार की की जा रही है। कभी आपने सोचा ये घेराबंदी पहले क्यों नहीं की जाती थी और आज ये क्यों की जा रही है? इसकी वजह क्या है, क्या कारण है? आप लगातार देख रहे होंगे कि इस उम्र में भी अपने खेत पर लगातार ये घेराबंदी के जरिए इनको आए दिन अगर बात करें आवारा पशु कहें या सांड कहें या गाय कहें या फिर नंदी, कुछ भी नाम हम दे सकते हैं, आज उनकी कोई व्यवस्था नहीं है पूरे उत्तर प्रदेश में और इसकी पोल पूरी तरह से खुल चुकी है। साथियों मैं दिखाऊंगा, थोड़ा सा एक बार जूम कर लेना कैमरामैन, उधर देखिए कि किस तरीके से उस खेत को उस खेत को चर रहे हैं। शायद थोड़ा बहुत अगर आ रहा होगा, हाँ आप देख रहे होंगे कि किस तरीके से उसको खेत को, मैं बस ये कहूँगा, क्या आपको लगता है जो किसानों को छः हज़ार रुपये जो दिए जाते हैं सालाना, उससे अधिक कीमत का तो ये तार आ जाता है साल भर में। जितना आप देख रहे हैं कि हाँ ये जो साल में छः हज़ार रुपये मिलते हैं, उससे ज़्यादा आठ से दस हज़ार रुपये का ये तार आ जाता है, जिसको हमें ये पूरा का पूरा जो खेत है वो हमें लगातार तार कसी करनी पड़ती है।
ठाड़ो ही ना है रोगी
और साथियों ये तार एक या डेढ़ साल में यहाँ से या तो चुर जाता है या फिर टूट जाता है, फिर खराब हो जाता है।
घर जाते
आपने इस खेत में पहले क्या बोया था?
बाजरा।
बाजरा। कितना चुगा?
चार पुत।
चार बार।
हम्म।
सोचिए कि चार बार बाजरा को बोना पड़ा था कि एक बार खेत में जैसी बाजरा बोया, गाय सांड चुक कर चले गए, फिर बोया गया, फिर चुक कर चले गए, फिर बोया गया, ऐसे चार बार। अच्छा, फिर हुआ इसमें कुछ चार बार के बाद में फिर आपने क्या किया?
<laughs> बारह हज़ार को बाजरा वही कुल।
बारह हजार का बाजरा।
हाँ।
और फिर ये ये तार कितने का आया था जो आपका घेराबंदी के लिए?
चार हज़ार को।
चार हजार का। सोचिए कि एक फसल के लिए चार हजार रुपये का ये तार आया और आप ये लगे हुए हैं अलग से, जो खेती में जो मजदूरी करनी पड़ रही है वो अलग, और खेत को रखाना पड़ता है रात को, दिन को, और कहीं ना कहीं डबल ड्यूटी जिसे कहते हैं वो उस तरीके से।
न्यार होतना हमारे घर और हमारो न्यारू खाए गए सबरो।
हाँ, न्यार खा के सारा।
हाँ न्यारू खाए गए सबरो हमारो न्यार है ना।
हम्म
न्यारू खाए गए सब गैया बेजार।
हम्म कितने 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 आते कितने आते हैं एक साथ में यहाँ पर अगर बात करें तो इसको चुगने के लिए कितने गाय सांड आ जाते हैं एक साथ?
अब क्या का खवाएँगे? एक साथ में बारह बारह तेरह तेरह देखी।
बारह बारह तेरह तेरह।
तेरह तेरह।
अगर वो उनको भगाओ तो भाग भी जाते हैं या कभी कभी ऐसा भी हो जाता है पीछे भी पर
भाग जाते हैं अर्रा पत्ते हैं पीछे अर्रा पत्ते हैं।
हाँ ये समस्या है, पूरे क्षेत्र की बात बता रहा हूँ साथियों, चाहे कोई उठाए इन समस्याओं को या ना उठाए, लेकिन साथियों पूरे क्षेत्र में इस समय कहीं पर भी गौशाला नहीं है जिनसे उनकी समुचित व्यवस्था हो सके, उनके रख रखाव के लिए कोई लोग नहीं है और जो बजट है वो बजट का पैसा कहाँ खर्च हो रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं कि यहाँ के जो अधिकारी हैं, यहाँ के जो मिल मिली भगत के कारण इस जो आता हो, जो अगर सांड और या गाय या आवारा पशुओं के नाम पर उसको खा जाते हों। पूरे क्षेत्र में आप कहीं पर भी चले जाइए, किसी भी खेत को देख लीजिए, प्रत्येक खेत में इसी तरीके से ये तारबंदी करनी पड़ रही है और लगातार किसानों को, महिलाओं को लगातार इस तरीके से इस खेत में इस तरीके से मेहनत मजदूरी करनी पड़ रही है। तो मैं पूछना चाहता हूँ, क्या आपको लगता है जो वादा किया गया था कि किसानों की आय दोगुनी होगी, तो क्या लगता है आपको किसानों की आय दोगुनी हो चुकी है? मैं कहूँगा किसानों की आय दोगुनी तो छोड़िए सरकार, इस समय किसानों की आय चार गुनी हो चुकी है। चार गुनी, क्योंकि आप देख रहे होंगे क्योंकि चार बार फसल बोनी पड़ रही है और चार गुनी तभी तो ये मुनाफा कमा रहे हैं पूरा का पूरा। चार हजार का इसमें तार है, मेहनत है, मजदूरी है, साढ़े चार बीघा का ये चक है। तो सोचिए, आपको सोचना पड़ेगा कि यही मुद्दे जो मैं लगातार पूरे क्षेत्र में उठा रहा हूं और उठाऊंगा भी, इसमें और भी जो मेरे मुद्दे हैं उनको लेकर के मैं पूरे क्षेत्र में घूम रहा हूं। साथियों, मैं लगातार प्रयास कर रहा हूं और जो लोग कहीं ना कहीं आंख कान मूंद कर जो बैठे हैं वो अपने कानों को खोलें, अपनी आंखों से देखें कि पूरे क्षेत्र में आजकल जो ये आवारा पशु हैं, जिनको आप गाय सांड या नंदी कह रहे हैं, उनके कारण कितना किसान परेशान है। अभी हाल ही में एक किसान की मौत इसी तरीके से एक सांड ने लगातार उसको कुचल कुचल के मार डाला था। तो आजकल अपने प्राणों के प्राणों की भी आहुति देनी पड़ रही है साथियों। तो मैं ये पूछना चाहता हूं कि ये इनकी जो व्यवस्था है वो कब होगी और क्षेत्र में ना जाने ये किसानों की समस्या है। साथ में मैंने बात की थी अभी जो मैं मुद्दे उठा रहा था उसमें बेरोजगार युवाओं की समस्या थी और उनको लेकर के भी मैं आ रहा था। साथियों, आपको पता है पूरे डिबाई क्षेत्र की बात करूं, एक भी राजकीय पुस्तकालय नहीं है, एक भी राजकीय महाविद्यालय नहीं है, एक भी खेल कूद का जो मैदान होता है, एक भी स्टेडियम नहीं है साथियों, और ना ही कोई औद्योगिक केंद्र है जिसके कारण जो बेरोजगार युवा हैं उनको रोजगार मिल सके। तो साथियों, इन बिंदुओं पर, ये रियलिस्टिक जमीनी स्तर के बिंदु हैं, इनको आपको सोचना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा और इसकी आवाज उठानी पड़ेगी और अपने जनप्रतिनिधि से ये सवाल करने पड़ेंगे कि क्यों नहीं आप इन सारी व्यवस्थाओं के लिए कर रहे हैं, आपने क्या किया और आप तक जो नेता बने उन लोगों ने क्या किया साथियों। तो ये व्यवस्थाएं किसकी then है? सरकार की नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि किसानों का देखभाल करे।
हमारे जो बच्चे, इन किसान मजदूरों के जो बच्चे पढ़ने जाते हैं, उन प्राथमिक विद्यालयों पर ध्यान दे, जिससे वहाँ पर वो उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा हासिल कर सकें। बहुत सारी बातें हैं कहने के लिए, वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन साथियों, यदि आप लोग प्रयास नहीं करेंगे, मेरे नौजवान अगर प्रयास नहीं करेंगे, जो पढ़ा लिखा युवा है वो प्रयास नहीं करेगा, सवाल नहीं पूछेगा, तब तक इसी तरीके से पूरे क्षेत्र में ऐसा ही होता रहेगा और ऐसा ही होता चलाया है। हम सबको आवाज़ उठानी है और लगातार अपने क्षेत्र के विकास के लिए लड़ना है, जमीनी स्तर पर संघर्ष करना है। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद।